वीडियो आज का वीडियो है वो है एगलो नीमा प्लांट्स के बारे में तो आज मैं आपको different varieties of एगलो नीमा दिखाने वाला हूँ अपने इस वीडियो में तो प्लीज वीडियो को देडि़ के साथ बने रहे हैं लासक और अगर आपने मेरा चनल सब्सक्राइब नहीं किया ह तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं गाई चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज मैं कवर करने वाला हूँ इस वीडियो में different kinds of aglolima plants कई सरे plants आपके पास घर पे होंगे और कई सरे plants नहीं होंगे तो उसके क्या नाम है और क्या प्राइस है वो मैं पताने वाला हूँ अपने इस वीडियो में तो प्लीज वीडियो को ला सक देखिया क्योंकि मैं बहुत सारे aglolima plants कवर करने वाला हूँ इस वीडियो में अगर plant की care की मैं बात करूँ तो प्लांट को आप बिलकुल आप shady area में रखिये और इसके सार साथ welder and soil रखिये थोड़ा सा इसमें आप जो नॉर्मल रेत होता है जो बालू होता है वो आप इसमें mix कर सकते है नॉर्मल मिट्टी खादें भी यह अराम से ग्रो करता है बश थोड़ा इसे light लाइट वाले एरिया में थोड़ा रखिये शेडी एरिया में रखिये और यह बहुत ही easily ग्रो करता है और यह जो प्लांट आप देख रहे हैं यह है एगलो नीमा आइस जो काफी सुन्दर है और यह एक नॉर्मल कट्टे के पैक में पैक्ट है और जो प्राइस है वो है 50 मैं हु té travel वराइटी में मेरा यह थूसरा प्लांट है इस में दो सु 있 न बने किक और देख्वार शूवर भग करेंगा红़ा आप दिखाने की कोश physics करूंगा जब अडूर्स वह एक यह जो है और दिखरrän से दिःकार रहा हूँ यह क्वीन है और किंग की इमेज में आपको दिखाऊंगा पिक्चर के तुरूप तो वो आप जच कीजिएगा कि आपके पास कौन सा प्लांट है जो प्राइस है दोनों के लगबा 50 रूपीज होती है तो प्लीज आप बिल्कुल गौर से देखेगा और जच कीजि कि जो आप दिखा रहे हैं वो यह किंग है यह क्वीन है जो कमले जी ने मुझे बताया यह क्वीन है यह यह अगलो नीमा का मेरा थर्ड प्लांट है और नाम है अगलो नीमा मोडेस्टम और जो प्राइस है वो 50 रूपीज ही है और जो यह जो इसके लीज आप देखेंगे थोड़ी से हेवी से हैं थोड़ी थिक से हैं और काफी सुंदर से लगते हैं आप दोनों साइट से देख लीजए कि यह जो बैक साइट दिखा रहा हूं और एक फ्रंट से देखेगा दोनों के जो लीप से बहुत ही प्यारे लगते हैं बहुत ही सुंदर हैं और यह भी या बहुत आप में प्लांट बहुत लόन टूम नहीं वालिंट फिशेडी एरिया में रहीए और आप कटिंग से भी ग्रो नहीं करते हैं Labi आप एक प्लांट याप अइन ग्रोड देंगंगे और और श्शहा नहीं में बहुत आरही वालिया मेंकित रूप्लाünde C अगर यह लेकी जाते हैं तो कई सारे प्लांट्स आपके तयार हो जाएंगे इस प्लांट की जो सबसे अच्छी बात है वह है कि इसके जो लीफ्स है वह लीफ्स में काफी सारी ग्रीनीरी देखने के लिए मिल रही है इसके जो नाम है वह मुझे एक्जाक्ट नहीं मालूम है मैं गूगल करके वीडियो के उपर आपको मेंशन कर दूँगा तो आप वह देखके आप गूगल कर सकते हैं और बाइक कर सकते हैं प्राइस है 50 रुपीज एगलोनीमा वेराइटी में कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो थोड़े कॉस्टली होते हैं जो ये प्लांट आप देख रहे हैं ये एगलोनीमा लिप्स्टिक है और ये प्राइस है इसकी दो सो पच्चिस रुपे है ये अल्मोस्ट अगराउंड आप कहीं से भी वागर बाइ मिलता है और आप कमलेश नर्सरी में बाइ है करते हैं तो ये 225 रुपे का है इसी में एक और आती है जो दो यह देखिए यह दोआर वराइटी है और जो प्राइस है दो सो पच्चीस रुपय है यह भी आप ट्राइ कर सकते हैं तो कुल मिला कि अगर मैं बात करूं तो मैंने आपको साथ डिफरेंट वराइटी अफ अफ एगलो नीमा मैंने दिखाई है आपको तो जो वराइटी आपके पास नहीं है वो आप यहां से बाई कर सकते हैं अगर आप और एक प्लांट तयार करना चाहते हैं अपने कटिंग से तो वो भी आप कर सकते हैं तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा शेर कर दीजेगा और प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल प्लीज सब्सक्राइब मैं प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल